नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आपका मेरे Youtube Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको TouchSwitch बनाना सिखाऊंगा। इस Touch switch circuit को आप अपने SWITCH BOARD में लगा सकते हैं और किसी भी लोड को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, इसमें capacitive TouchSwitch वाला मॉड्यूल हमने यूज़ किया और साथ में Solid state relay बनाया है M O C three zero two one और B T one three six triac को यूज़ करके। ठीक है, ये एक Solid state relay जो कम पावर पे हैवी लोड को ऑन ऑफ कर सकता है। दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही compact circuit हमने बनाया है। ठीक है, बहुत ही इजीली हमने जीरो पीसीबी पर असेंबल कर लिए हैं। ये हमारा Touch switch module है। ठीक है, ये हमारा ऑप्टोकपलर आईसी है और ये हमारा ट्रायक है BT136 और दो रेसिस्टर हमने यूज़ किया हंड्रेड ओम के। ओके, यहाँ पर डीसी इनपुट देना है पाँच वोल्ट का ताकि इस स्विच को ऑपरेट किया जा सके। ठीक है, और यहाँ पर जो है लाइन और न्यूट्रल ये एसी इनपुट के वायर हैं। ठीक है, जिससे इसको ये स्विचिंग करेगा और आउटपुट पर हम बल्ब कनेक्ट कर देंगे या फ़ैन भी कनेक्ट कर सकते हैं। हैवी लोड को इसमें यहाँ पर हम कनेक्ट कर सकते हैं 500 वाट तक का। ठीक है, तो काफ़ी हैवी ड्यूटी circuit है ये और इसको प्रैक्टिकली हम यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के चार किट हम लगा के हम एक SWITCH BOARD में फिक्स कर सकते हैं और हमारे SWITCH BOARD को पूरा टच कैपेसिटिव टच वाला SWITCH BOARD बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां मैं आपको बताऊंगा ये कंपोनेंट्स का इंटरनल स्ट्रक्चर और कैसे हम इसकी वायरिंग करेंगे। चलिए दोस्तों, जो कंपोनेंट्स हमें चाहिए इस circuit को बनाने में कुछ इस प्रकार है। ये हमारा Touch switch module है। ठीक है, ये इसका फ्रंट है और ये इसका बैक है। बैक की जरूरत भी यहाँ पे पड़ेगी, इसलिए मैंने यहाँ पे डायग्राम रखा है ताकि आपको समझा सकूँ। इसके बाद हमारी जो ये ऑप्टोकपलर आईसी है, ये इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है, इस पर आगे हम डिस्कस करेंगे। ये हमारा ट्रायक है। ट्रायक में जो है तीन गेट्स होते हैं, सॉरी तीन पिन्स होती है, गेट टी वन टी टू। ये इसका सिंबल है, ग्राफिकल सिंबल। ठीक है, किस तरह से इसे यूज़ करना है। और ये हमारा लोड है जो कि हंड्रेड वाट का बल्ब यूज़ किया है। हम यहाँ पर जो है फ़ैन भी यूज़ कर सकते हैं, पाँच सौ वाट तक का कोई भी लोड आसानी से यूज़ कर पाएंगे। ये हमारा Touch switch जो मॉड्यूल है, देखिए यहाँ पर ए और बी दो जंपर है। इसमें जो बी वाला जंपर है इसको आपस में शॉर्ट कर देंगे। इसको शॉर्ट करने से क्या होगा कि टॉगल स्टेट को टॉगल करने के काम आएगा। ठीक है, एक बार टच करने पर ऑन करेगा और दूसरी बार टच करने पर वो ऑफ करेगा। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ज़रूरत नहीं है। चलिए फिर एक बार ले आता हूँ। देखिए मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पर ये पिन्स दिख रही है वीसीसी और ग्राउंड, मतलब ये वाली पिन वीसीसी है और ग्राउंड के लिए जो है इधर वाला पिन है। ठीक है, तो जो वीसीसी है उस पर हम रेड वायर कनेक्ट करेंगे, इसमें फाइव वोल्ट का हम इनपुट देंगे। तो मैं एक रेड कलर का वायर यहाँ पर बना देता हूँ। ये फाइव वोल्ट का इनपुट देने के लिए है क्योंकि हमारा जो ये circuit है ये फाइव वोल्ट इनपुट पर वर्क करेगा। इसके लिए हम कोई बैटरी यूज़ कर सकते हैं, लिथियम आयन बैटरी three point seven volt पे भी ऑपरेट हो जाएगा। ओके, या फिर मोबाइल का चार्जर यूज़ कर सकते हैं, वो इजीली अवेलेबल हो जाता है हर जगह। हम देखते हैं कि हमारा मोबाइल ख़राब हो जाता है लेकिन चार्जर फिर भी चलता रहता है। पुराने मोबाइल्स का भी चार्जर हमारे घर में आसानी से मिल जाता है। तो उस तरह का हम एक चार्जर से फाइव वोल्ट लेंगे और इसको यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। ओके, और ये वाला ग्राउंड का है, जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पे पास वाले डायग्राम में जो मैंने शो किया है, तो यहाँ पर हम जो है आ, उसी चार्जर से नेगेटिव सप्लाई दे देंगे। ठीक है, मतलब फाइव वोल्ट का पॉजिटिव यहाँ हो गया और उसका नेगेटिव यहाँ हो गया।
ओके, अभी हम क्या करेंगे, ये जो रेसिस्टर है, ये रेसिस्टर, एक रेसिस्टर की ज़रूरत तो हमें यहाँ रहेगी और एक रेसिस्टर हमें आईसी की दूसरी तरफ लगाना रहेगा। तो हम क्या करेंगे, एक रेसिस्टर को यहाँ से इधर शिफ्ट कर लेते हैं जहाँ कनेक्ट करना है यहाँ पर। ये आईसी का पिन नंबर वन है। आप अगर नीचे Circuit Diagram में देख पा रहे हो आईसी के, तो ये एनोड है, इसके अंदर एक इनबिल्ट एलईडी होती है, उसका पॉजिटिव कनेक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर पॉजिटिव हमें देना है इस आईसी को, और वो भी हम दे सकते हैं एक रेसिस्टर के थ्रू देंगे, ओके, ताकि अंदर का एलईडी कहीं शॉर्ट ना हो जाए, ठीक है, क्योंकि फाइव वोल्ट पे नॉर्मल एलईडी भी ख़राब हो जाता है, तो डेफिनेटली इसके अंदर जो एलईडी वो भी ख़राब हो ही जाएगा, इसलिए एक रेसिस्टर लगा ही लेते हैं। ओके, अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो आउटपुट है उस आउटपुट को इस रेसिस्टर से जोड़ना है हमको, ठीक है। तो एक वायर हम यहाँ से एक्सटेंड करते हैं और इसको हम खींचते हैं यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ पर वायर हम इसको कनेक्ट कर देंगे, तो यहाँ से आउटपुट जब हाई आएगा, ठीक है, तब ये अंदर का एलईडी हमें ऑन करना है, ठीक है। तो एलईडी को पॉजिटिव तो हमने दे दिया है, अभी हमें देना है एलईडी को नेगेटिव सप्लाई, ठीक है। तो नेगेटिव हम क्या करेंगे, डायरेक्टली कनेक्ट कर देंगे। यहाँ जो हमने जो TouchSwitch को जो नेगेटिव जा रहा है वही वायर एक्सटेंड करके हम यहाँ पर पिन नंबर टू पर दे देंगे, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से यहाँ तक एक ब्लैक वायर से कनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि ये नेगेटिव सप्लाई है या ग्राउंड कह सकते हैं इसको। तो इसको हम यहाँ पर इस तरह से एक्सटेंड कर देते हैं, ओके। तो इसी के साथ आईसी का लेफ्ट हैंड वाला तो सर्किट कंप्लीट ही हो गया और कोई वायरिंग नहीं है। पिन नंबर थ्री जो है वो एनसी है, ठीक है, नीचे Circuit Diagram में आप देख सकते हैं, ठीक है। अभी इसके राइट साइड में आते हैं हम। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ये पिन नंबर फोर है, ठीक है, ये Circuit Diagram आप नीचे देख रहे होंगे, दो तो एनसी हो गए, ये पिन नंबर फाइव भी एनसी है, ओके। और यहाँ पर ये टी वन और टी टू है। ये टी वन और टी टू से आप कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ जो टी वन टी टू है और यहाँ भी टी वन टी टू है, नहीं, ये they both are different, okay. यहाँ जो आईसी के अंदर है वो डायक है और यहाँ BT136 जो है वो ट्रायक है, ओके। हम इसको यहाँ पे हटा सकते हैं लेकिन रहने देते हैं हमारे रेफरेंस के लिए, Circuit Diagram को नीचे रहने देते हैं, ओके। चलिए, ये वायरिंग कुछ इस प्रकार होगी कि पिन नंबर फोर को हम गेट से कनेक्ट करेंगे। ये डायक उस ट्रायक को ऑपरेट करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये जो हम बना रहे हैं ना, ये एक Solid state relay है। Solid state relay क्या होता है? रिले तो हम जानते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्विच होता है, ठीक है। उसके ऊपर भी वीडियो बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि रिले किस तरह वर्क करता है। हम यहाँ पर एक Solid state relay बना रहे हैं। Solid state relay क्या होता है कि बहुत ही कम पावर पर वर्क करता है, ओके, और ये हाई वोल्ट तक की स्विचिंग कर लेता है। और ये रे कंपेरेटिवली रिले से ज़्यादा लॉन्ग लाइफ होती है इसकी, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कोई मैकेनिकल फंक्शन नहीं है, ओके। चलिए, तो इसको यहाँ पर हम यहाँ पर वायर को एक्सटेंड करते हैं और गेट वाले वायर को यहाँ पर टच कर देते हैं। पिन नंबर फोर को हम इस ट्रायक के गेट से कनेक्ट कर देंगे, ओके। बाकी वायर को हम यहाँ से हटा देते हैं।
ओके, और चलिए ये वायरिंग तो हुई। अब हमें क्या करना है कि ये जो बल्ब है, ठीक है, इस बल्ब को ऑपरेट के लिए जो वायर्स आएंगे वो कहाँ से आएंगे, चलिए मैं बताता हूँ। पहले आगे की वायरिंग हम शुरू करते हैं पिन नंबर सिक्स से, ठीक है। हमें क्या करना रहेगा, एक रेसिस्टर लगाना है पिन नंबर सिक्स पर, लेकिन यहाँ पर हमें थोड़ी सी स्पेस कम दिख रही तो इसको हम रोटेट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए ये अभी तो मैं आपको Circuit Diagram से समझा रहा हूँ, मैंने ये जीरो पीसीबी पर भी बना ही लिया है, जैसा कि आपने फ्रेंड शुरू में देखा ही होगा वीडियो के। ओके, इसका पीसीबी कैसे डिज़ाइन करना है, ठीक है, पीसीबी इचिंग की प्रोसेस मैंने सिखा रखी है मेरे पिछले वीडियोस में, ठीक है। अगर आपको नहीं देखा है, आपने मिस कर दिया है पीसीबी इचिंग, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस वीडियो को भी एक बार देख लेना। इसके बाद आने वाले वीडियो में मैं क्या करूँगा, यही TouchSwitch जो है एक पीसीबी, पहले इसी का पीसीबी बनाना सिखाऊंगा। सर्किट आपने यहाँ देख लिया, इस सर्किट को पीसीबी के ऊपर कैसे लेना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। फिर उस पीसीबी का एचिंग करके हम एक प्रोफेशनल पीसीबी बना लेंगे घर पे ही, ठीक है। चलिए फिलहाल हमें क्या करना था, यहाँ पिन नंबर सिक्स पर ये रेसिस्टर लगाना था जो हमने लगा दिया है, ठीक है। अभी इसका आगे का वायर ले जाना है टी टू पे, ठीक है। इस ट्रैक के टी टू पर हम इसको यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, ओके। तो यहाँ पर हमने क्या किया है कि पिन नंबर सिक्स को एक रेसिस्टर के थ्रू ट्रायक के टी टू पर कनेक्ट कर दिया है, ओके फाइन। अभी हमें क्या करना है कि मेन एसी सप्लाई से कनेक्ट करना है, ठीक है। तो मेन एसी सप्लाई जो आएगी उसमें न्यूट्रल तो डायरेक्ट बल्ब के अंदर चला जाएगा, ओके, न्यूट्रल डायरेक्ट वहाँ चला जाएगा और जो फेस है वो फेस जो है इन दोनों आईसी और ट्रैक के थ्रू जो है स्विच किया जाएगा। कैसे मैं बताता हूँ। देखिए जो टी वन है, ठीक है, इस टी वन को हम आउटपुट में यूज़ करेंगे, सीधा बल्ब में जाएगा। तो ये हमारा बल्ब और इसमें हमने सीधा ये कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये आउटपुट हो गया है, ठीक है। तो फेस जो है वो बल्ब में जाएगा इस ट्रायक के थ्रू और न्यूट्रल इस बल्ब को डायरेक्टली दे दिया जाएगा। तो न्यूट्रल के लिए एक वायर बनाना है हमको, वो बना लेते हैं। चलिए अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पिन नंबर सिक्स पर रेसिस्टर लगाया है ना, तो हमें एक फेस का वायर जो है इनपुट देना है। आउटपुट तो हमने वहाँ से ले लिया है, तो इस वायर को यहाँ पे एक्सटेंड कर देते हैं। यहाँ पे हम इसको दे सकते हैं इनपुट, लेकिन नहीं, वहाँ नहीं, हम यहाँ देंगे, ओके, क्योंकि वो आईसी को स्विचिंग कराने के लिए रेसिस्टर के थ्रू देना था। अभी हमें डायरेक्ट जो ट्रैक है उसमें डायरेक्ट लाइव वायर देना रहेगा, तो इस वायर को मैं यहाँ पे एक्सटेंड करता हूँ नीचे की तरफ। ये हमारा लाइव वायर हो गया है।
ओके, जो मेन फेस वाला वायर है वो ये रेड वाला है, ठीक है। और जो नेगेटिव है, न्यूट्रल, सॉरी ये न्यूट्रल वायर, ये ब्लैक वाला हमने यहाँ दे दिया, तो ये मेन इनपुट हो गया है, ठीक है। ये 220 वोल्ट का इनपुट यहाँ दिया जाएगा और यहाँ पे TouchSwitch के ऊपर जो दो रेड और ब्लैक वायर है वहाँ पे 5 वोल्ट का इनपुट दिया जाएगा। और इस तरह से हम पूरा ये TouchSwitch बना सकते हैं, ठीक है। ये TouchSwitch जो है बहुत ही सिंपल वायरिंग के साथ बन गया। ऐसे ही चार TouchSwitch अगर आप लगा लेते हैं एक लाइन से, तो जो चार चैनल वाला जो SWITCH BOARD होता है अपना घर पे, उसको आप डिज़ाइन कर सकते हैं पूरा, जो कि कैपेसिटिव टच पे वर्क करेगा। ओके, बहुत ही अच्छा circuit बनाया है मैंने, बहुत ही सिंपल और पूरा डीप कॉन्सेप्ट बता दिया है, ठीक है। Solid state relay हमने बनाया है और उस Solid state relay को हमने TouchSwitch से ऑपरेट किया है, ठीक है। आ, अगर आप अमेज़न से परचेस करना चाहते हैं तो मैं ये सारे कंपोनेंट जो यहाँ यूज़ किए हैं सबकी कंप्लीट DIY kit जो है अमेज़न पर अवेलेबल है, ठीक है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। चार चैनल के साथ ही अवेलेबल रहेगा, जिसमें चार TouchSwitch रहेंगे, चार ये ऑप्टोकॉपलर रहेंगे और पूरा किट परचेस करके आप एक circuit बना सकते हैं, ठीक है, TouchSwitch वाला, और उसको इस चार चैनल वाले SWITCH BOARD में लगा सकते हैं और इस प्रकार से टच से ऑन और ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ हाफ पॉइंट लगा हुआ है, वो भी टच से ऑन ऑफ हो रहा है, ठीक है। इस तरह का आप जो है एक SWITCH BOARD बना सकते हैं ऑटोमेटिक, ठीक है। मैंने ये SWITCH BOARD एडवांस बनाया है, इसको रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप रिमोट वाला किट परचेस करना चाहें तो वो किट भी अवेलेबल है अमेज़न पे और उसके परचेज लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। ओके, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कुछ और इम्प्रूवमेंट किया जाए circuit में तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और किस प्रकार के वीडियो आप देखना चाहते हैं। आई होप आपको पसंद।